वेलकम टू कुकिंग शुकिंग विक प्रिया आज में आपको वेच मेयोनीट सेंडिश मयाना बताऊंगी जो कि बच्चों के बहुत ही फेवरेट होते हैं इन्हें हम बच्चों के लंच बोक्स में भी रख सकते हैं या जब भी को घर पर देश्ट आये तो हम ब्रेकफास्ट आमें ट्वीटर फॉलो करना चाते हैं तो डिस्करेशन पर दिये हैं लिंक पर क्लिक करके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं तो चलिए बिना समय अबया हमारा वीडियो चार मेने ब्राउन bread के slices लिए हैं आप चाहे तो white bread भी ले सकते हैं अब इसके हम corner हटाएंगे इस तरह knife की help से हमें चारो तरब से जो है यह हटा लेने हैं यह देखे बड़ी आसानी से निकल जाते हैं इस तरह आप देख सकते हैं corner मेरे निकाल लिए हैं इन्हें हमें फेकना नहीं है इनसे हम bread क्रम्ब बना सकते हैं तो चलिए अब हम stuffing त्यार कर लेते हैं stuffing बड़ाने के लिए एक बाव लिया है उसमें ने 1 cup पकड़ी एड की है 1 cup मैं यहाँ पर डालूंगी पत्ता को भी जो हमने बारी कट किया है 1 cup टमाटर 1 cup डालेंगम सिमला मिर्च 1 cup बारे केका प्याज 1.5 cup लिया है 1.5 cup लिया है 1.5 cup तीजप्ट लिया है काली मिर्च पाऊडर यहां पर मैंने लिया है वेज मेयोनीज आप कोई साभी 혼ण के ले सकते हैं 4 टीइस्पुन हम इसमें एड करेंगे यह पाइब विन्हें 4 टीइस्पुन लिया है इसको भी हम इसमें एड करदेंगे और सभी को मच्छे से मिक्स करेंगे इस तरह पूरा हमें अच्छी तरह से इसको mix करना है स्टेफिंग हमारी बनकर तयार हो गई है अब हम ब्रेड पे लगाते हैं सबसे पहले हम टोमेटो केचप लगाएंगे इसको अच्छी तरह से हम फेला देंगे अब जो स्टेफिंग हमने तयार की थी वो हम लगाएंगे इस तरह दूसरी ब्रेड को इस पर हम cover कर देंगे अच्छी तरह से इस तरह हम दूसरा भी करेंगे दूनों को हमने त्यार कर लिया है अब इनको हम तवे पर सेकेंगे गेस को ओन कर दिया है और गेस पर मैंने तवा रख दिया है अब इस पर मैं घी एड करूंगे आप चाहे तो बटर भी लगा सकते है पूरा अच्छे से हम फिला देंगे इसको अब इस पर हम ब्रेड के स्लाइस रखेंगे इस तरह गेस की फ्लेम को मैंने मीडियुम कर दिया है, मीडियुम फ्लेम पे हमें इसको सेकना है, जब तक यह गॉर्लन ड्राउन कलर का नहीं हो जाता है, फुल फ्रेम पे हम इसको नहीं सेकेंगे नहीं तो यह जल जाएगा अब इसको हम एक बार पलड देंगे यह देखे कितना अच्छा सिख कर तयार हुआ है इस तरह एधर से भी हमको सेकना है इस पेचुला की हेल्प से हमें इसको हलका सा प्रेस करना है तक कि अच्छी तरह से सीख जाएं खाने में यह बहुत ही टेश्च लगता है बच्चों मा तो बहुत ही फेवरेट होता है आप जरूर एक बार घर पर ट्राइ कीजिएगा तो चलिए अब हम देखते हैं इधर भी हमारा सीख गया है या नहीं दिरे से हम इसको पलतेंगे यह देखे इधर से भी हमारा अच्छे तरह से सीख गया है अब इसको हम उतार लेते हैं और दूसरा भी इससी तरह हम सेकेंगे आप देख सकते हैं दूसरा भी हमारा सीख गया है न fed обम इसे ख़़ंच कर देंग玩 अब में इसको कट गथेक्ट पूंडें गे उपनाछा क्रिस्पी बन कर तैयार सब्ma देख सकते हैं मैंने सफ़य कर दोनों को मैने कट दिया है अब हम सर्व करेंगे जब भी घरपर कोई मेवान आए तो प्रफ बड़्डreek पार्टी एंछापि fabrics को पर पार्टी हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्स्राइब कीजिए वीडियो के नीचे लाइक का बटन प्लिक कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट करके बताएं कि आपने जो सेंड्वीच बनाए हैं वो कैसे बने हैं टेंक यू फॉर वाचिंग माई वीडियो आपका दिन शूब रहें